नमस्कार बच्चों मैच्स की थर्ड क्लास में आप लोगों का स्वागत है तो जैसा कि आपको पता है कि हमने एक सीरीज चलाई हुई है H.S.S.C. के C.E.T. के एक्जाम के लिए ठीक है? तो उसकी आज मैच्स की आपकी रहेगी थर्ड क्लास ठीक है और जो टॉपिक हमने चलाया हुआ है वो है हमारा Time and Work Time and Work यानि समय और कारण समय और कारण ठीक है? तो इसके Type 1 और Type 2 के questions हमने कर लिये हैं और Type 2 में एक जो question मैंने कल बताया है कि जो सबसे important point to you है आपका वो आज हम discuss करने वाले हैं तो type 2 आज आपकी complete हो जाएगी type 2 का जो question common रहता है वो हम लोग आज करेंगे तो उसके बाद आपके पास चीजें रहेंगे type 3 हो गया, type 4 हो गया, type 5 हो गया या जितने type के भी questions आपके रहेंगे वो सारे के सारे discuss किये जाएगे ठीक है, उसके बाद आपके exam oriented question रहेंगे exam oriented यानि जो आपके पिछले exams में पूछे जा चुके है या जिस type के questions आपके पूछे गई है तो वो सारे के सारे हम लोग यहां discuss करेंगे ठीक है, तो आज type 2 का जो last question है वो हम लोग discuss करते हैं तो question क्या होगा A plus B B किसी कारे को 10 दिन में समाप्त कर देता है B plus C किसी कारे को 15 दिन में समाप्त कर देते हैं और C plus A किसी कारे को 20 दिन में समाप्त कर देते हैं तो यह आपके पास एक question गिवन होगा ठीक है, और इसमें question आपसे 4 पूछे जा सकते हैं पहला होगा कि बताओ ये तीनों मिलकर कितने दिन में करेंगी, दूसरा कोशन पूछेगा कि A अकेला कितने दिन में करेंगा, तीसरा कोशन पूछा जाएगा B अकेला कितने दिन में करेंगा, और चोथा कोशन पूछा जाएगा C अकेला कितने दिन में करेंगा, ठीक है, जनर सबसे पहले जैसे मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है, सबसे पहली चीज जो आपको करनी है वो आपको लेना है LCM, ठीक है, और LCM से मुझे क्या मिलता है, जो काम मैं करवाना चाहता हूँ, वो मुझे मिलेगा LCM से, ठीक है, और second मैंने आपको बताया कि अगर आपको किसी भी व्यक्ति से काम करवाना है तो उसकी शमता आपके पास होनी जरूरी है शमता यानि के efficiency उसकी होनी बहुत जरूरी है ठीक है तो ये दो चीजें आपको हमेशा करनी है तो इस question में सबसे पहली चीज हम लेते हैं अपना LCM तो LCM हमारे पास कितना आगया 10, 15 और 20 का LCM कितना आगया 60 ठीक है और second step हमें क्या करना होता है efficiency लेनी होती है तो 10 दिनों में 60 काम किया जाए तो efficiency आगई 6 15 दिनों में 60 काम किया जाए तो efficiency आगई 4 20 दिनों में 60 काम किया जाए तो efficiency आगई कितने आपकी 3 तो यहां तक question आपका बिल्कूल easy रहेगा ठीक है और इसके बाद जो गड़वड हम लोग करते हैं वो हम लोग यहां देखते हैं जो question आपका गलत करवाएगा वो क्या कहता है भी अब आप यहां पर देखते हो भी अगर तीनों से काम करवाना है तो हम जल्दबाजी में क्या कर देते हैं इनकी efficiency add कर देते हैं तो आप efficiency add करके क्या लिख देते हो A plus B plus C is equals to 13 ठीक है यह इनकी क्या आगई efficiency आगई और आप फटाफट क्या कर देते हो 60 by 13 करके 48 by 13 आपका आंसर लगा देते हो ठीक है और यह answer आपका होता है गलत यह जो 13 efficiency आई यह हम लोग यहां देखते नहीं है पहले जितने भी question हमने क यह वहां पे आपको यहां पे efficiency सिरफ A की गिवन थी सिरफ B की गिवन थी सिरफ C की गिवन थी लेकिन अगर आप यहां देखो तो इस बात का मतलग क्या है कि A और B की जो combined efficiency है वो कितनी है वो 6 है B और C की combined efficiency जो है वो कितनी है 4 है C और A की जो combined efficiency है वो कितनी है 3 है यानि जब आप left hand side को plus करते हो तो आपको यहां क्या मिलता है A plus B plus B plus C plus का C plus A is equals to 13 तो A कितनी बार है दो बार तो यह क्या बन जाता है 2 A B कितनी बार है दो बार तो यह क्या बन जाता है 2 B और C कितनी बार है दो बार तो यह क्या बन जाता है 2 C इनकी efficiency कितनी है 13 तो 2 common ले लेते हैं तो A plus B plus C की efficiency कितनी आ गई 13 तो a plus b plus c बराबर हो गया 13 by 2 यानिके 6.5 ये आपकी correct efficiency है अगर आपको a plus b plus c से काम करवाना है तो सिरफ a plus b plus c की efficiency चाहिएगी हमें double efficiency नहीं चाहिए तो अब a plus b plus c की efficiency आगई 13 by 2 काम हमारे पास है 60 efficiency मेरे पास है 13 by 2 तो ये 2 पलट के उपर आ जाएगा ये क्या बन जाएगा 60 into 2 by 13 120 by 13 ठीक है तो ये आपके पास हो गया 9 3 by 13 ये आपका correct answer है अगर a plus b plus c मिलकर काम करेंगे तो ठीक है भी इसके बाद question थोड़ा सा और आगे चलता है और आपसे पूछता है अकेला ये इस कारे को कितने दिन में करेगा यानि सिरफ a से काम करवाना है और अगर a से काम करवाना है तो हमें a की efficiency चाहिएगी लेकिन यहाँ पे तो a plus b है और यहाँ पे a plus c है यानि a के साथ c की efficiency जूड़ी हुई है और a के साथ b की efficiency जूड़ी हुई है तो मुझे ना तो b की पता है ना c की पता है तो अब a की efficiency अगर मुझे निकालनी है तो हम लोग क्या करते हैं a plus b plus c की efficiency में से अगर मैं b plus c की efficiency माइनस कर दूँ तीनों की शमता में से b और c की शमता अगर घटा दी जाए तो बचता क्या है a plus b plus c माइनस का b माइनस का c यह सारे cancel हो गए बचेगी किसकी efficiency a की ठीक है तो करना कैसे है तीनों की efficiency कितनी है 13 by 2 b plus c की efficiency जल्दबाजी में days माइनस मत कर देना efficiency हमें माइनस करनी है तो efficiency कितनी है 4 तो 13 by 2 माइनस का 4 तो यह हो गया आपका 5 by 2 ठीक है यह आ गई a की efficiency तो a की efficiency आ जाए ठीक है अगली slide पर दिखते है a की efficiency आ गई मेरे पास 5 by 2 यह efficiency है ठीक है इसी तरीके से b की efficiency अगर निकालनी है तो a plus b plus c में से a plus b plus c में से a plus c की efficiency माइनस कर देंगे और अगर c की निकालनी है efficiency तो a plus b plus c में से a plus b की माइनस कर ठीक है तो a plus b plus c की हमें यह पता है 13 by 2 है यहाँ पे भी 13 by 2 होगी a plus c की efficiency कितनी है तो a plus c की efficiency पिछली slide पर देखते है a plus c की कितनी है भी आपके पास 3 है ठीक है और a plus b की कितनी है 6 है तो आगे आजाओ a plus c की कितनी है हमारे पास efficiency 3 तो lc हम लेंगे तो यह क्या बन गया 13 माइनस का 6 by 2 7 by 2 यह b की efficiency आ गई ठीक है इसी परकार से यहाँ पे 6 था तो c की efficiency कितनी आ गई 1 by 2 यह तीनों की efficiency आ गई अगर तीनों की efficiency है तो अब हम इन से काम करवा लेते है work हमारे पास कितना था जैसे कि आपको पता है lc हमने में लिया था तो work हमारे पास आया था 60 तो days a के द्वारा कितने लिये जाएंगे 60 इंटो में 2 यह 2 फिर से पलट की उपर आ जाएगा तो यह कितने दिन लेगा भी 24 days ठीके बी से अगर काम करवाना है बी के जो days है वो कितने हो जाएंगे 120 by 7 यह 2 पलट के फिर उपर आ गया था तो 60 इंटो में 2 विल गिव यू 120 120 by 7 और अगर c के days निकालने है तो यह हो जाएंगे आपके total ही 120 days क्यों नीचे 1 होगा तो 1 से divide करने के उपर कोई फरक नहीं पड़ता ठीके तो आपके पास यहाँ पे चार questions के answer आ गए और इन में से कोई ना कोई यह question आपसे पूछा जाता है ठीके चार question के answer है एक तो a के days a के days दूसरा b के days अगर b से अकेले काम करवाया जाए तीसरा c के days और चोथा question आपसे क्या था a plus b plus c अगर मिलकर काम करें तो उनके days ठीक है तो यह question एक बर दुबारा देख लेते हैं यह question आपका type 2 में सबसे important question है important इसलिए है क्योंकि यहाँ पे जो सबसे पहली गलती हम लोग करते हैं वो मैंने यहाँ पे आपको बताई है यह खास कर ध्यान रखना यह गलती नहीं होनी चाहिए efficiency आपको half करनी पड़ेगी क्योंकि जब left hand side को plus करते हो तो यहाँ पे यह जो है वो categorize दो बार हो चुका है तो double plus करोगे तो efficiency भी double हो जाएगी same case B के साथ होगा और same case C के साथ होगा तो जो efficiency हमें मिलेगी वो double मिलेगी उसका half हमें करना पड़ेगा ठीक है इसलिए यह question important रहता है और जितने भी question किये थे उसमें हमने plus और minus तो किया ही किया था तो उसके हिसाब से भी यह question important रहता है क्योंकि type 2 के जितने questions हमने कल किये थे उनहीं में से यह question सबका mixture आप लोग कह सकते हो ठीक है तो एक question और discuss करते है उसके बार type 2 को खतम करते हैं एक नया question लेते हैं ठीक है इसको थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे भी a plus b करता है 9 days में a plus b करता है 9 days में b plus c करता है 15 days में और c plus a करता है 18 days में तो question चार फिर से वही रहेंगे a plus b plus c कितने में करेगा a अकेले में कितने में करेगा b अकेला कितने में करेगा और c अकेला कितने में करेगा ठीक है तो सबसे पहला step LCM LCM कितना आ गया इनका LCM आ गया 90 पहले की efficiency शमता 10 इसकी शमता 6 और इसकी शमता 5 ठीक है काम करवाना है starting में a plus b plus c से तो सिधा सा है LCM कितना आ गया 90 10 6 5 efficiency आ गई दो b की और दो c की तो a plus b plus c की efficiency जो होगी वो हो जाएगी 21 by 2 ये ध्यान रखना है ठीक है ये 2a कहां से आया मैंने आपको बताया जब आप left hand side को plus करोगे तो 2a जूडेंगे 2b जूडेंगे और 2 ही c जूडेंगे तो a plus b plus c की efficiency कितने आ गया 21 by 2 ठीक है एक बार सब की efficiency निकाल लेते हैं a की efficiency कैसे मिलेगी तीनो की efficiency मेंसे a को बचाना है तो b plus c को minus कर देते है b plus c की efficiency कितनी है 6 ठीक है तो ये हो गया 21 by 2 minus का 6 lc हम लोगे 21 minus का 12 by 2 ठीक है तो ये हो गया 9 by 2 ठीक है B की Efficiency आ गई ये ए की आगई B की अब निकाल लेते हैं B को बचाना है तो किसको माइनस करना पड़ेगा A और C को माइनस कर देते हैं A प्लस B प्लस C मेंसे किसको माइनस कर देंगे A और C की Efficiency तो A प्लस B प्लस C आपके पास कितना था 21 by 2 और A प्लस C कितना है 5 ठीक है तो B की Efficiency आपके पास कितनी आ गई B की Efficiency मेरे पास आ गई 21-10 यानि 11 by 2 ठीक है तो C की और निकाल लेते हैं C की Efficiency डारेक निकाल देता हूं 21 by 2 माइनस का 10 यानि फिर से कितनी आ गई 1 by 2 ये C की Efficiency है ये B की Efficiency है और ये A की Efficiency है और ये A प्लस B प्लस C की Efficiency है तो ये सब की Efficiency मैंने निकाल लेते हैं ठीक है Qशन एक पूछा जाएगा तो आपको उसी हिसाब से Efficiency निकालनी है आप देखें A प्लस B प्लस C कितने दिन में काम कर देगा काम है मेरे पास 90, efficiency है 21 by 2, ये 2 पलट के फिर से उपर आ जाएगा, तो हमारे पास क्या बनेगा, 90 इंटू में 2 by 21, 7, 30, तो ये हमारे पास आगया 60 by 7, तो ये कर लेंगे 8, 4 by 7, ये मेरा पहला answer है, ठीक है, अगला काम करवाना है किस से, ए से, ए की efficiency कितनी है, 9 by 2, तो ये होगा 90, अब उन में 9 और इंटू में 2, तो ये कितने दिन लेगा, ये लेगा आपके 20 days, बी से काम करवाना है, बी से अगर काम करवाना है, तो बी की efficiency कितनी है, 11 by 2, तो ये हो जाएगा 90, 180 by 11, ठीक है, ये आगए मेरे पास बी के days, फ्रेक्शन में आप convert कर सकते ह हो, C, अगर काम करवाना है, तो C की efficiency है, 1 by 2, तो 90 इंटू में 2, अब उन में 1, तो ये कितने दिन लेगेंगे, 180 days, तो ये question आप लोग try कर सकते हो, ठीक है, तो ये question भी important है, तो हमने दो question discuss किये, ये खतम होती है, आपके पास type number 2, ठीक है, तो type 2 हमारा complete होता है, type 2 हमारी complete होती है, कल discuss करते है, type number 3, तो type number 3 के जो questions है, वो रहेंगे efficiency based, efficiency based यानि शमता के उपर आपके question पूछे जाएंगे, किसके उपर, शमता के उपर, अब शमता के उपर question किस तरीके से पूछा जाता है, मैं कहता हूँ भी, एकी शमता B की दोगुणी है, दारेक्रणी हो सकता है, एकी शमता B से दोगुणा जादा है, ठीक है ये question आ सकता है A की शम्ता B की 2 by 3 है कुछ इस तरीके से question आ सकता है A की शम्ता B से 20% क्या है जादा है ये question आ सकता है यानि direct multiple का भी दे सकता है multiple भी दे सकता है fraction भी दे सकता है और आपके पास percentage में भी दे सकता है तो ये तीन टाइप के कोशन आपके आते हैं टाइप थरी में कोशन्स बहुत सारे होंगे अलग-लग लैबल के कोशन होंगे तो फिलहाल जो हम कर रहे हैं वो आपके पास चीजें हैं बेशिक के हिसाब से थोड़ा सा एडवांस लैबल ठीक है जो random questions आपके exam में पूछे जाते हैं उसी साफ से आपकी तरी करवाई जाएगी ठीक है तो जो main questions आपके exam oriented है वो मैंने पहले ही बताया ये topic complete होने के बाद में आपकी एक पुरे के पुरे questions की PDF जो होगी उसको हम लोग solve करवा देंगे पुरा का पुरा complete जो होगा वो course है ठीक है time and work का या पुरा का पुरा maths का जो HSC के according course ये CET के according जो आपका course है वो आपका पुरा complete होगा ठीक है तो questions की बहुत कोई कमी नहीं है questions जितना आपको होगी उतने questions हो जाएंगे लेकिन थोड़ा time period को भी ध्यान में रखते हुए क्योंकि अगले मंत जो आपके है exam है पटवारी के, कैनाल पटवारी के, ग्राम सचीव के और आपके दुरगा शक्ती के उसके हिसाब से थोड़े से question या थोड़ी सी speed हम इन लोगों के हिसाब से भी बढ़ा के चलेंगे तो आज के लिए इतना ही type 2 को ध्यान से देखिएगा तीन वीडियोज हैं आपके पास जिसमें हमने type 1 और type 2 को cover किया है आगे की वीडियोज के लिए कल के लिए channel पे दुबारा आईए उसके लिए wait करो थोड़ा ठीक है और अगर facebook या telegram पे आपको जुड़ना है तो वहाँ पे आपको link given है fb group का link given है fb के page का link given है ठीक है और telegram का link given है अब telegram में फाइदा क्या है आप लोगों को आपको अगर किसी question में दिक्कत आती है हो जाएगा ठीक है वो solution आपको हो सकता है copy के उपर आ जाए ठीक है हो सकता है आपको video lecture के थरू मिल जाए तो वो solution आपको provide हो जाएगा ठीक है तो इन सबको like कीजिए share कीजिए जितना हो सकता है आपने friend circle में ठीक है like share जितना हो सकता है उतना करे और जो videos आपकी आ रही है ज चीज को आप सब्सक्राइब कीजिए ठीक है तो आज के लिए इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का